Hello everyone, welcome to the channel Gyan Anveshan. मैं समीक्षा सिंह। तो गाइज़ आज से हम अपनी English grammar की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जैसा कि आपसे कह चुके थे हम, अनाउंसमेंट हो चुकी थी। ओके, तो बेसिकली हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे जिससे आपको चीज़ों को समझने में प्रॉब्लम ना आए। ओके, तो आज का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा हमारा क्या, noun. तो noun से पहले हम ये समझ लेते हैं कि UPTET, CTET, REET और अदर किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम हो, उसमें जो ग्रामर आती है वो कॉमन रहती है। बस फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि किसी में एग्ज़ाम में ज़्यादा ग्रामर आती है और किसी में कम आती है। अगर हम बात करें CTET की, तो CTET में जो ग्रामर जो रहती है वो बहुत कम आती है, मतलब डायरेक्टली ग्रामर के क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा। ओके, आपसे पैसेज के थ्रू पूछ लेगा और एक दो सेंटेंस है वो क्या पूछ लेगा, ठीक है। तो CTET में इतनी ग्रामर, डायरेक्ट ग्रामर नहीं आती है, जबकि अगर UPTET की बात करते हैं तो उसमें जो ग्रामर आती है वो बिल्कुल डायरेक्टली पूछी जाती है। ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी सभी एस्पायरेंट्स के लिए, तो आप इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी किए। तो सबसे पहले हम सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं। तो सिलेबस वही है कि parts of speech speech आती हैं, ठीक है। Parts of speech में आ, सबसे पहले हमारा क्या आता है, noun, प्रोनाउन, ठीक है, और adjective, adverb, verb, okay, verb, adverb, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और इंटरजेक्शन, कंजंक्शन, प्रीपोजिशन, सारी चीज़ें आ जाती हैं parts of speech में। तो हम noun से स्टार्ट करेंगे आज। तो noun को समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि बेसिकली एक जो सेंटेंस होता है, सेंटेंस, ठीक है, सेंटेंस को हम हिंदी में क्या कह देते हैं, वाक्य। तो वाक्य क्या है? वाक्य मतलब आ, कुछ लेटर्स का, सॉरी, कुछ वर्ड्स का अरेंजमेंट ही तो है जिसका कुछ कंप्लीट सेंस होता है। अब जैसे अगर हम मान लें this is a boy, this is a boy, मतलब ये कौन है, लड़का है, ठीक है, ये है कौन है, लड़का है। अगर हम मान लें हम इसकी जगह ये लिखते हैं this boy, ठीक है, तो ये भी क्या है, एक कंप्लीट सेंटेंस है, ठीक है, सेंटेंस है इसका, यानी यह लड़का, ओके, मतलब इनकम्प्लीट सेंटेंस कहेंगे हम इसे, ये पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं है, लेकिन ये सेंटेंस कहलाएगा, ओके। लेकिन अगर हम इसकी जगह यह लिखते हैं कि is a boy. Okay, तो ये क्या है, इसका कोई सेंस नहीं निकल रहा, तो ये कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। ओके, तो सेंटेंस क्या है, the group of words which makes complete sense, यानी the group of words. Guys ये डेफिनेशन बताने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछी नहीं जाती और इतना तो आपको पता ही होगा। ओके, फिर भी एक बार बता देते हैं, the group of words which makes complete sense. Okay, मतलब शब्दों का वह समूह जिसका कोई अर्थ होता है, जिसका कोई मतलब होता है, तो वो क्या है, सेंटेंस है। अगर हम बात करें सेंटेंस की, तो सेंटेंस बेसिकली उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं किसी भी वाक्य के। अगर मैं एक सेंटेंस लिखूं कि honesty is a best policy, is the best policy, या फिर मैं लिखूं she is a, she is a good girl. Okay, तो इन दोनों सेंटेंस में हमने क्या देख रहे हैं, हम पार्ट्स को देखेंगे। बेसिकली एक सेंटेंस के कितने पार्ट्स होते हैं। तो अगर हम बात करें इसकी, तो ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। ओके, और सब्जेक्ट के अलावा जो सेंटेंस में पार्ट बचता है, ये तो अजीब सी ही लाइन बन गई। ओके, जो सेंटेंस के अलावा जो सब्जेक्ट के अलावा किसी भी सेंटेंस में जो पार्ट बनता है वो होता है प्रेडिकेट, जिसमें क्या-क्या आ जाता है, वर्ब आ जाती है, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब आ जाती है, ओके, ऑब्जेक्ट आ जाता है, और अदर वर्ड्स मतलब टाइम से रिलेटेड आ जाएगा, यस्टरडे, टुमारो, इवनिंग वगैरह, ये सब चीज़ें आ जाएंगी। ओके, तो अगर हम देखें इस वाले सेंटेंस को, अब इसके थ्रू मैं समझाती हूँ पार्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं। ये तो मेजर पार्ट्स है, मतलब सब्जेक्ट है, एक सेंटेंस में सब्जेक्ट होगा और बाकी का जो बचा हुआ पार्ट होगा वो होगा प्रेडिकेट। ओके, अब हम देखते हैं कि ये जो सेंटेंस है बेसिकली इसमें जो सब्जेक्ट है उसके बाद क्या आता है। ओके, सब्जेक्ट के बाद में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, जो मतलब करता है उसमें, ठीक है, जो करता है, जो कार्य कर रहा है वो कौन है, सब्जेक्ट है, मतलब जो प्रधान है जिसके बारे में बात की जा रही है, तो वो क्या है, सब्जेक्ट है। ओके, और उसके साथ क्या आता है, वर्ब आती है, और नेक्स्ट, ये क्या है? ये आर्टिकल है। आर्टिकल जैसे ए, एन, द, सभी को हम पढ़ेंगे, ठीक है, एक एक करके सारे चैप्टर चैप्टर्स को हम करा देंगे, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी फिर। ओके, अब ये क्या चीज़ है? बेस्ट, मतलब पॉलिसी है, उसकी खूबी बता दी किसने, आ, क्या वर्ड यूज़ करके? बेस्ट को यूज़ करके। तो ऐसे वर्ड्स जो किसी की क्वालिटी को डिनोट करते हैं, ठीक है, तो वो क्या कहलाते हैं? एडजेक्टिव। ओके, बेस्ट क्या है? एडजेक्टिव है। और पॉलिसी क्या है इसमें? Noun है। ओके, noun, ठीक है। तो ये थे पार्ट्स किसके? एक सेंटेंस के। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा बेसिक सी चीज़ें, क्योंकि जब तक बेसिक्स क्लियर नहीं होते हैं तब तक आप आगे आ, ना बढ़ें, यही अच्छा रहता है, ठीक है। आप अपने पहले बेसिक्स क्लियर कर लें, फिर उसके बाद फर्दर किसी चीज़ को पढ़ें। तो इसको रफ़ कर लेते हैं पहले, फिर हम स्टार्ट करेंगे अपने noun को, बिल्कुल स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को समझने में। ओके, तो वेट गाइज, ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं अपने टॉपिक से, यानी noun से। तो noun बेसिकली क्या होता है? अगर हम बात करें noun की, तो noun की जो हम डेफिनेशन पढ़ते आए हैं बचपन से, तो वो क्या होती है? Noun is the name of person, place और थिंग, मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को, किसी भी चीज़ के नाम को हम क्या कह देते हैं? Noun कह देते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ जिसका कोई पर्टिकुलर नेम से उसको डिनोट किया जा रहा है, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट है तो हम उसको क्या कह देंगे? Noun. Noun को हिंदी में क्या कहते हैं? संज्ञा। ओके, noun को हम क्या कहते हैं? संज्ञा, ठीक है। तो noun क्या चीज़ है बेसिकली, अगर हम इसको देखें तो noun एक वर्ड में इसको एक छोटी सी लाइन में ख़त्म करते हैं, एवरीथिंग is noun. Okay, हर चीज़ क्या है? Noun है, क्योंकि प्रत्येक चीज़ का नाम होता है। अब जैसे मेरे हाथ में ये ऑब्जेक्ट है तो इसका नाम क्या है? ये मार्कर है। ओके, मार्कर ही तो है। तो मार्कर क्या चीज़ हो गई? किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का नाम हो गया, तो क्या है मार्कर जो वर्ड है वो है noun. ओके, अगर हम देखें तो noun वर्ड जो है वो कहाँ से लिया गया है? Noun जो वर्ड है वो लिया गया है लैटिन लैंग्वेज से, लैटिन लैंग्वेज से डेराइव किया गया है, जिसका मीनिंग होता है नेम। ओके, नेम।
इससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा नेम क्या है, noun है। ओके, तो आपके एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा कि क्या noun डाउन की डेफिनेशन क्या होती है, क्या होता है। तो आपसे बस noun से रिलेटेड जो सेंटेंसेस होंगी उनको पूछ लेगा। ओके, अब जैसे कि एग्जांपल अगर हम देखें, एयर, ओके, वाटर, कमल, कमल किसी व्यक्ति का नाम हो सकता है, एक फ्लावर का नाम है। ओके, और ताजमहल, तो ये सब क्या है, noun है। मतलब किसी चीज़, किसी ना चीज़, किसी चीज़ का क्या है, नेम है, किसी पर्टिकुलर चीज़ का। ओके, तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने टाइप से। बेसिकली जो noun है उसके कितने टाइप्स होते हैं, कितने टाइप्स होते हैं, टाइप्स ऑफ noun. ठीक है, तो noun के कितने टाइप्स होते हैं, टोटल फाइव पार्ट्स होते हैं। पार्ट्स कह सकते हैं, टाइप्स कह सकते हैं। तो पहला जो पार्ट होता है वो होता है प्रॉपर noun. ओके, तो प्रॉपर noun को हम हिंदी में क्या कहते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा। ओके, साथ में साथ के साथ बताते चलेंगे इसके हिंदी मीनिंग, जिससे आपका मतलब जो बेसिक है वो क्लियर हो जाए, बेस क्लियर हो जाए। ओके, व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब प्रॉपर का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ प्रॉपर है, पूर्ण रूप से है, सिर्फ वही है, उसके अलावा उस जैसी चीज़ नहीं है। ठीक है, किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ किया जाना किसी भी नेम को, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर noun हो जाएगा। अब जैसे कि अगर हम एग्जांपल देखें इसके, तो एग्जांपल जैसे राधा और हमारा क्या है इसमें ताजमहल, ठीक है, ये भी प्रॉपर noun है। मतलब सिर्फ वो एक ही चीज़ के लिए यूज़ हो रहा है वर्ड। ओके, तो वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर noun. अगर हम इसके अम, कोई एग्जांपल लेते हैं हम कि Shivani is a student. Okay, Shivani is a student. ठीक है, तो शिवानी कौन है, एक विद्यार्थी है, एक हम कह सकते हैं कि एक छात्रा है। ठीक है, तो शिवानी कौन है, एक गर्ल है। ओके, नाम से पता चल रहा है कि शिवानी कौन है, एक गर्ल है। मतलब एक गर्ल है जिसका नाम है क्या, शिवानी। मतलब उस गर्ल का नाम और कुछ नहीं है, शिवानी नाम है, तो ये क्या हो जाएगा, प्रॉपर noun है। ठीक है, तो होप आपके क्लियर हो गया होगा। और इसमें एक और चीज़ आपके लिए कि सारे जो प्रॉपर Noun होते हैं वो अनकाउंटेबल होते हैं, ठीक है, अनकाउंटेबल होते हैं, उनको हम गिन नहीं सकते। सारे जो प्रॉपर Noun होते हैं वो अनकाउंटेबल होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट को हम डिस्कस करते हैं इसके कि अच्छा, प्रॉपर Noun को हम एक और चीज़ से लिख सकते हैं कि particular name, okay, particular name, ठीक है। ये रही एक बात छोटी सी। अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप पे। गाइज आज के वीडियो में हम इसके टाइप्स डिस्कस करेंगे, फिर हम उसके बाद में gender, uncountable, uncountable noun, groups वगैरह हम सब चीज़ों को दो तीन वीडियो के थ्रू आपका डीप डीप में रहेगा, तो आपको मतलब अ, ये नहीं है कि आपके कोई चीज़ क्लियर ना हो, ठीक है, सब क्लियर होगा, आपको सब समझ में आएगा, don't worry. And I am trying to do my best. तो अब हम देखते हैं इसका जो सेकंड जो टाइप है वो होता है कॉमन Noun. ओके, तो सेकंड जो टाइप है वो है कॉमन Noun, ठीक है। तो कॉमन Noun बेसिकली क्या होता है? कॉमन Noun को हम कहते हैं जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। जातिवाचक मतलब किसी भी आ, मतलब नाम, कोई भी नाम जिससे उस पर्टिकुलर चीज़ की जाति का पता चले, ठीक है। अब जैसे कि अगर हम देखें तो कॉमन Noun का अगर हम एग्जांपल देखें तो क्या हो सकता है कि टेबल, चेयर, ओके, जैसे कि ऑब्जेक्ट्स होते हैं हमारे, क्या एग्जांपल देखते हैं, ठीक है, टेबल, चेयर, ओके, एक ही टेबल थोड़ी है, जितने भी ऐसा ऑब्जेक्ट होगा जिसके फोर लेग्स होंगे, ठीक है, तो वो क्या है, टेबल ही तो होगी, ओके। अब ऐसे ही चेयर है, चेयर सिर्फ एक नहीं है, चेयर जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है जिसे देख करके आपको लगे कि हाँ ये चेयर जैसी है, आप उसको चेयर कह दोगे, ठीक है। आप बात को समझना, मतलब कॉमनली वो वर्ड, अ, किसी पर्टिकुलर शेप के ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ हो रहा है, पर्टिकुलर शेप के ऑब्जेक्ट के लिए, उसका वो नाम नहीं है, उस जैसी जितनी भी चीज़ें वस्तुएँ दिखती होंगी सबको हम क्या कह देंगे, चेयर कह देंगे, ओके। तो और जैसे कि अगर हम देखें गर्ल, ठीक है, गर्ल क्या है? कॉमन Noun है। ओके, होप कि आपके क्लियर हो गया होगा। और हाँ, एक और चीज़, कॉमन Noun मतलब जितने भी कॉमन Noun होते हैं वो सब क्या होते हैं? काउंटेबल होते हैं। ठीक है, काउंटेबल मतलब उनको हम गिन सकते हैं, काउंटेबल Noun होते हैं। ओके, उनका गिन, उनको गिना जा सकता है। अब नेक्स्ट आता है थ्री टाइप्स। थर्ड जो टाइप है हमारा वो है collective noun. Okay, collective, collect मतलब किसी चीज़ को इकट्ठा करना। ओके, तो अगर हम इसको हिंदी में देखें तो इसका मीनिंग होता है समूह वाचक। ठीक है, तो कलेक्टिव Noun यानी किसी चीज़ को इकट्ठा कर सकते हैं, उसको हम क्या कह देंगे? Collective noun. Then अगर हम इसकी बात करें तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि इसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं। तो जैसे कि क्लास ऑफ स्टूडेंट्स, ऑफ स्टूडेंट्स ये क्या है? कलेक्टिव Noun है। ओके, वीवी ऑफ गर्ल्स, ये भी क्या है? कलेक्टिव Noun है। ठीक है, अब नेक्स्ट चीज़ है आर्मी ऑफ सोल्जर्स, यानी सैनिक हैं उनके समूह को क्या कह देंगे? आर्मी कह आर्मी कहेंगे। ठीक है, और अब इसमें कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स होते हैं कलेक्टिव Noun के लिए जो यूज़ किए जाते हैं, वो होते हैं जैसे कि, अ, गर्ल्स के ग्रुप को क्या कह देंगे? वीवी। ओके, गर्ल्स के ग्रुप को हम कहते हैं वीवी, और स्टूडेंट्स के ग्रुप मिलाकर के क्या बनता है? एक क्लास बनती है, एक कक्षा बनती है। अगर हम देखें फ्लावर की, अगर फ्लावर के ग्रुप को हम क्या कह देंगे? Bouquet, B O U Q U E T. आपसे पूछ लेगा एग्जाम में फ्लावर के ग्रुप को क्या कह देंगे? बुकेट। तो फ्लावर को अगर कलेक्टिव फॉर्म में रखा जाए तो उससे क्या बनता है? बुके बनता है। ठीक है, अगर हम सिंगर्स की बात करते हैं तो सिंगर्स के लिए हम कॉयर का यूज़ करते हैं, choir, C H O I R. अगर हम बात करें सोल्जर्स की, ठीक है, सोल्जर्स की अगर हम बात करते हैं तो उनके लिए हम बटालियन यूज़ करते हैं। एंड then अगर हम स्टार्स के ग्रुप की बात करते हैं, स्टार्स के ग्रुप की बात करते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं? कॉन्स्टेलेशन।
कॉन्स्टलेशन जैसे कि आपने सुना होगा सप्तऋषि, है ना, सात सात तारों का जो ग्रुप है जो ऐसे ऐसे करके और लगभग ऐसे करके दिखाई देता है, ठीक है। ये कितने हो गए, सेवन। तो इस तरीके से जो दिखाई देता है उसको हम कॉन्स्टलेशन कहते हैं, मतलब ग्रुप ऑफ स्टार जिससे कोई पर्टिकुलर शेप बनती हुई नज़र आ रही है। ओके, अगर हम देखें कि जहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे हों, मतलब भीड़ को, तो उसको हम क्या कहेंगे, क्राउड। गाइस ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर हम बात करें शिप्स की, तो शिप्स के ग्रुप को क्या कहते हैं, क्रू। ओके, शिप्स के ग्रुप को हम क्या कहते हैं, क्रू। अब नेक्स्ट जो टाइप है इसमें उसको हम देखेंगे। उससे पहले हम ये देखते हैं कि बेसिकली जो कलेक्टिव Noun होते हैं वो किस तरीके के Noun होते हैं, ठीक है। तो कलेक्टिव Noun जितने भी होते हैं वो सभी काउंटेबल होते हैं, ठीक है, काउंटेबल Noun होते हैं। और इनके साथ में हमेशा जो है सिंगुलर और प्लूरल वर्ब आती है, मतलब इनके साथ में सिंगुलर भी आ सकती है और प्लूरल भी आ सकती है, दोनों आ सकती हैं, उसके वर्ड के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। नेक्स्ट टाइप है हमारा क्या, मटेरियल Noun. इससे पहले रफ कर लेते हैं। गाइस मेरा जो मेरा जो घर है ना, जिस जगह, वहाँ इतना क्राउड होता है, इतना शोर होता है, मतलब बता नहीं सकते, बहुत ज़्यादा। आपको वीडियो में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता होगा ऑडियो सुनने में, बट क्या करें, करना तो पड़ेगा, है ना, छोड़ के तो जा नहीं सकते इस जगह को। एवरीथिंग डिपेंडिंग होती है, डिपेंड करती हैं सारी चीज़ें। तो फोर्थ टाइप को देखते हैं। तो फोर्थ टाइप बेसिकली क्या होता है, material noun. Okay, fourth type क्या है हमारा, मटेरियल Noun, ठीक है। तो मटेरियल Noun को हम हिंदी में क्या कहते हैं, पदार्थवाचक। ओके गाइज, पदार्थवाचक। तो पदार्थ कितने तरह के होते हैं, solid, liquid and gas. Okay, science में आपने पढ़ा होगा कि मटेरियल कितने टाइप्स के होते हैं, तो ये होते हैं थ्री टाइप्स के, सॉलिड, लिक्विड यानी ठोस, तरल और गैस।
तो जितने भी मटेरियल Noun होंगे वो क्या होंगे, अम, तीन टाइप्स के होंगे, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ठोस, तरल और गैस। ओके, हिंदी में हम इसे ये कहेंगे। अगर हम इनमें पर्टिकुलर, अ, जो टाइप्स मटेरियल Noun के, तो उसमें अगर हम देखें तो, अ, सॉलिड में हम एग्जांपल क्या क्या लिख सकते हैं, जैसे कि गोल्ड। गोल्ड सॉलिड होता है, एक मटेरियल है, ओके, एक पदार्थ है। और हम लिख सकते हैं इसमें आयरन, जितने भी मेटल्स हो जाएंगे सब इसमें आ जाएंगे, मतलब जो सॉलिड मेटल्स होंगे बेसिकली। और, और क्या है, वुड, ठीक है, ये को इसमें आ जाएगा सॉलिड में। अगर हम बात करें लिक्विड की, तो लिक्विड में आ जाएगा क्या, वाटर, ठीक है, मिल्क, ओके, और क्या आएगा, ऑयल आ जाएगा। मतलब जितनी भी लिक्विड चीज़ें होंगी वो क्या है, मटेरियल Noun में आ जाएंगी, ठीक है। सॉलिड मैटर जो होगा, सॉलिड मैटर, लिक्विड मैटर। अब गैसियस मैटर में देखते हैं कि क्या-क्या आ सकता है, जैसे कि गैसेस में air, oxygen, carbon dioxide, okay, जितनी भी गैसेस हैं वो। अगर हम इनको देखें तो मटेरियल Noun बेसिकली क्या होता है, अनकाउंटेबल होता है। ओके, मटेरियल Noun कैसे होते हैं, अनकाउंटेबल होते हैं। अनकाउंटेबल कैसे, अब इसको हम, अ, एग्जाम्पल के थ्रू बताते हैं। अगर मान लो आपको मतलब वन ग्लास वाटर दे दिया जाए, आप वन ग्लास वाटर ही तो बोलते हो, ऐसे थोड़ी बोलते हो कि एक पानी, दो पानी, तीन पानी, ठीक है। अब ऐसी अगर मान लो गोल्ड की बात करें तो गोल्ड के लिए हम गोल्ड, गोल्ड वर्ड का यूज़ करेंगे। गोल्ड क्या है, कम होगा या ज़्यादा होगा, ओके। या फिर वन किलोग्राम ऑफ गोल्ड, ये थोड़ी लिखेंगे कि एक सोना, अ, दो सोना, दो सोने, ठीक है, ये नहीं लिखेंगे हम, ओके। इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि इसे हम अनकाउंटेबल क्यों कहते हैं। और, अ, जो दूसरी चीज़ है, इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज़ होती है, ओके, इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है, ठीक है, इन सारे जितने भी मटेरियल Noun होते हैं उनके साथ में। अब आगे आता है हमारा क्या, एब्स्ट्रैक्ट Noun। एब्स्ट्रैक्ट Noun, अब फिफ्थ जो टाइप है वो है एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। तो एब्स्ट्रैक्ट Noun को हम क्या कहते हैं, भाववाचक।
ओके, भाववाचक मतलब जिसको हम प्रत्यक्ष रूप से उसे फिजिकल तरीके से हम उसे छू ना सकें। ओके, अब जैसे अगर हम मटेरियल की बात करते हैं तो इसमें जितनी भी चीज़ें हैं हम उन्हें प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं, छू सकते हैं, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट में ऐसा कुछ नहीं होता, उसे हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, जैसे कि अच्छाई, गुडनेस। अगर हम बात करें इसकी तो इसके साथ जितने भी, अम, ये जो एब्स्ट्रैक्ट Noun होते हैं ये सर, सभी क्या होते हैं, अनकाउंटेबल होते हैं, अनकाउंटेबल। ओके, क्योंकि अनकाउंटेबल क्यों? क्योंकि आप जैसे मान लीजिए गुडनेस है, गुडनेस, ऑनेस्टी, ठीक है, तो आप इन्हें गिन नहीं सकते ना, एक गुडनेस, दो गुडनेस, ये नहीं गिन सकते, सिर्फ गुडनेस वर्ड का यूज़ होगा। ओके, क्लियर गाइज? अच्छा, अब इसमें जो है हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज़ होती है, सिंगुलर वर्ब यूज़ होती है। मटेरियल Noun में भी क्या यूज़ हो रहा था, सिंगुलर वर्ब यूज़ हो रही थी, और इसमें भी क्या यूज़ होगा, सिंगुलर वर्ब यूज़, यूज़ होगी। ठीक है, ये सिमिलरिटी हो गई, ये भी अनकाउंटेबल होता है और ये भी अनकाउंटेबल होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट Noun किस बेसिस पे बनते हैं। पहला जो होता है वो होता है एक्शन के बेसिस पे। एक्शन यानी क्रिया, ठीक है, मतलब कोई भी क्रिया की जा रही है। तो जैसे कि अगर हम इसमें देखें तो मूवमेंट, मूवमेंट मतलब हिलना, ठीक है, किसी चीज़ का, अ, अपनी स्थिर अवस्था से थोड़ा सा उसका हिलना डुलना, मूव करना। और जैसे कि थेफ्ट, जजमेंट, ओके, तो ये क्या है, एक्शन के बेसिस पे क्या है, एब्स्ट्रैक्ट Noun जो बनते हैं वो हैं। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं, और भी आ जाएँगे इसमें, ये एग्जाम्पल्स हैं आपके बस। नेक्स्ट है इसमें क्या, जो सेकंड जो बेस होता है किसका, एब्स्ट्रैक्ट Noun का, जिस बेसिस पे एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाए जाते हैं वो बनाए जाते हैं स्टेट के बेसिस पे, मतलब उसकी अवस्था के आधार पर। ठीक है, जैसे कि अगर हम देखें स्लेवरी, कोई व्यक्ति है वो क्या है, गरीब है, ठीक है, तो उसकी जो अवस्था होगी उसमें गरीब है तो उसकी अवस्था क्या है, उसमें गरीबी है। ठीक है, उसकी जो स्टेट है उस पर्टिकुलर स्टेट में, तो उसको हम क्या कह देंगे, स्लेवरी में है वो व्यक्ति। ओके, मतलब गरीबी में है। यूथ, और नेक्स्ट चाइल्डहुड यानी बचपन, बचपन क्या है? स्टेट ही तो है। किसी भी बच्चे का जो स्टेट होती है वो क्या होती है? चाइल्डहुड यानी बचपन। अब अगर हम देखें नेक्स्ट जो बेस होता है किसका, एब्स्ट्रैक्ट Noun का, जिस बेसिस पे बनते हैं वो होता है क्वालिटी। ठीक है, तो अगर हम बात करें क्वालिटी की, तो क्वालिटी के बेस पे एब्स्ट्रैक्ट Noun क्या-क्या हो सकते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं। ब्यूटी, ऑनेस्टी, ब्लैकनेस। ठीक है, तो ये क्या है? क्वालिटी है, मतलब किसी व्यक्ति की क्वालिटी क्या हो गई, ब्यूटी हो गई, यानी वो सुंदर है बहुत ज़्यादा। ओके, सुंदर है। ऑनेस्टी अच्छाई, ठीक है, और ब्लैकनेस मतलब कोई जो सांवले रंग का है उसको ब्लैकनेस कह देंगे। ठीक है, और ब्लैकनेस जैसे किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो उसमें बहुत सारे वर्ड आ जाएंगे जो कि किसको डिनोट करेंगे, क्वालिटी को। तो वो क्या है, एब्स्ट्रैक्ट Noun है। अगर हम बात करें इसका जो फोर्थ जो टाइप है वो है सब्जेक्ट्स। सब्जेक्ट्स को अगर हम देखें तो सब्जेक्ट्स में जितने भी हमारे सब्जेक्ट होते हैं, विषय होते हैं, वो सभी क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट Noun में आते हैं, जैसे कि आर्ट्स, फिजिक्स, ओके, और बायो, बायोलॉजी। तो ये क्या है, एब्स्ट्रैक्ट Noun है। ठीक है गाइज, तो आपका ये टाइप्स जो थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। फाइव टाइप्स होते हैं, किसके पार्ट्स होते हैं, किसके Noun के। तो अब इसके जो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे डिवीज़न ऑफ Noun. ठीक है, Noun को कितने भागों में बांटा गया है। ओके गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप इसे रिवाइज़ कर लीजिएगा और अगर ज़रूरत हो आपको तो नोट्स बना लीजिएगा, नहीं तो ट्यूटोरियल ही आपके लिए काफ़ी है, नोट्स अगर ना बनाना चाहो तो। ठीक है गाइज, ओके, thank you.